नमस्कार आतर्स सिक्षन समिती बाडमीर द्वारा संचालीत इस सिक्षन कक्षा में आप सबी बया बहिनों का हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन पिछले वीडियो में हमने पंचाईती राज की अंतरकत गराम सभा पंचाई समित की बैठक गराम पंचाईत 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 की कारे एवं गराम पंचाई के आयके शुलतों के बारें पड़ा, अब हम इससे आगे का दिन करेंगे, कुछ राजों में गराम सबाएं काम करवाने के लिए समीतिया बनाती हैं, उधान के लिए निर्मान समीति, मान बेजिये की गाओं में एक सामुदाय केंदर का भवन बनवाना है तो यह काम निर्मान समीति करेगी, इन समीतियों में कुछ सदसे गराम सबा की होते हैं और कुछ पंचायत के, यह दोनों मिलकर गाओं के विकास के लिए काम करते हैं, चल यह देखते हैं कि हरदास गराम पंचायत ने, हरदास गराम पंचायत ने क्या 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 काम किया, हरदास गाओं की गराम को सुल जाने के लिए जो विकल्प दिये थे क्या वे आपको याद हैं जब हरदास कि रम पंचात की बैठक हुई तो कुछ पंचों ने इस मुद्दे को दोबारा उठाया इस बैठक में सरपंच पंच और सची उपस्तित थे पंचात की सद्धिशों ने सरव पर्थम एक कु लेना पड़े सरपज ने सुझाओ दिया कि चूंकि पंचात के पास एड़ पंप की देखर के मद में कुछ पैसा है सो अन्य पैसों को इसका में लगा जा सकता है इस पर सभी सद्धिश से मान गए और सचीव ने इनके नेने में रजिस्टर में दर्ज कर लिया उसके बाद सभी सद्धिश से मिलकर समश्या के इस्ताई हल पर विचार करने लगे उनको पता था कि अगली बेठक में ग्राम सभा के सद्ध से फिर से पर्षन पूछेंगे कुछ पंचों ने संका जायर करते भी पूछा कि क्या जल सरक्षन से पानी के इस्तर में कोई विश्यस फरक प करेगी यह चित्र दर्साता है कि जलस वर्धन विकास कारेकरम ने दो वर्षों में किसी बंजर जमीन को हरे बरे मेदान में बदल दिया पंचायत की तिन स्तर हरदास गाओं की गिराम सपा और पंचायत के बारे में पढ़ने के बाद आपको समझ में आ ही गया हो गया की पंचायती राज जेवस्ता एक ऐसी परकरिया है जिसकी दवारा लोग अपनी सरकार में भाग लेते हैं गृरामीर्ट छैत्रों में गृराम पंचायत लोगत अंत्रिक सरकार का पहला सतर है गृराम पंचायत गृरामसभा की परती जवाब दे होती हैं क्योंकि गृरामसभा की लोग ही उसको चुनते हैं पंचायदी राधिवस्ता में लोगों की भागिदारी दो और इस्तरों पर होती है, घ्राम पंचायद की बाद दूसरा इस्तर विकास खंड का होता है, इसे जनपद पंचायद या पंचाय समिती कहते हैं एक पंचाय समित्य में कई ग्रम पंचायते होती हैं, पंचाय समित्य के उपर जिल्ला पंचायत और जिल्ला परिशद होती हैं, यह तीसरा इस्तर होता है, जिल्ला परिशद एक जिल्ले के इस्तर पर विकास की योजनाय बनाती हैं, पंचाय समित्य की मदद से जिल्ला पर देश के हर राजे ने पंचास सबंदी कानून हर राजे में कुछ अलग-अलग हो सकते हैं। इसके पीछे मुख्य विजार रही हैं कि अपने गाउं की विवस्ता में लोगों की भागेदारी बढ़े और उन्हें अपनी आवाज उठाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मुख्य मिले। अब्यास प्रस्ण पहला प्रस्ण है ग्राम पंचायत की बेठक में कौन-कौन उपस्तित थे। दूसरा प्रस्ण है ग्राम पंचायत के कुल कितने इस्तर हैं उनके नाम लखिए। दिसरा प्रस्ण है ग्राम पंचायत और पंचाय समीति में एक अंतर बताईए। जो था एवं अंतिम प्रश्ण है गाउं का मुखिया कौन होता है धन्यवाद